नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NEWZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। हमेशा अलग अंदाज में जनता के बीच जाने वाले उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Harish रावत एक बार फिर से नए रूप में दिखे हैं। चंपावत जिला मुख्यालय में चाय पर चौपाल कार्यक्रम का आयोजन कर लोगों से जनसंपर्क किया है। उन्होंने मोटर स्टेशन पर खुद चाय तैयार की है और कार्यकर्ताओं को पिलाई है। उन्होंने कहा है कि जनता इस बार परिवर्तन के मूड में है, इसलिए कार्यकर्ता अभी से काम में जुट जाएं। उन्होंने कहा है कि यदि कार्यकर्ताओं ने ठान लिया तो दो हज़ार बाईस में Congress को सत्ता में आने से कोई नहीं रोक सकता है। Congress हमेशा विकास के लिए काम करती है। उत्तराखंड की त्रिवेंद्र रावत सरकार अपने कार्यकाल का आखिरी बजट प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण स्थित विधानसभा में पेश करेगी। प्रदेश मंत्रिमंडल में गैरसैंण में एक से दस मार्च तक विधानसभा के बजट सत्र का प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है। मुख्यमंत्री Trivendra singh rawat की अध्यक्षता में हुई बैठक में पांच प्रमुख प्रस्तावों पर चर्चा हुई, जिनमें से एक प्रस्ताव को स्थगित कर दिया गया। उत्तराखंड में मौसम के करवट लेने की संभावना है। भारतीय मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से परिवर्तीय इलाकों में बर्फबारी और हल्की बारिश की संभावना जता दी गई है। राजधानी देहरादून में भी हल्की बारिश के आसार हैं। वहीं आज सुबह की शुरुआत कोहरे के साथ हुई है। पहाड़ से लेकर मैदान तक कई इलाकों में कोहरे के असर देखने को मिल गए हैं, लेकिन कई जगह धूप खिली हुई है और ऐसे में कई हल्की बारिश भी देखने को मिली है। फिलहाल मौसम लगातार करवट बदलता रहेगा। उत्तराखंड के डीजीपी अशोक कुमार ने पुलिसकर्मियों को एक और तोहफा दे दिया है। उन्होंने साप्ताहिक अवकाश को बाकी चार जिलों में भी एक मई से लागू करने को मंजूरी दे दी है। कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल के लिए ये सुविधा फिलहाल ट्रायल के रूप में नौ पहाड़ी जनपदों में लागू थी। यह निर्णय मंगलवार को पुलिस मुख्यालय में आयोजित अधिकारियों के साथ कॉन्फ्रेंस में लिया गया है। डीजीपी अशोक कुमार ने बताया कि लंबे समय से पुलिस अधिकारियों के साथ कोई कॉन्फ्रेंस नहीं हुई थी। इस बार प्रदेश के सभी अधिकारी इसमें शामिल हुए हैं। विकासनगर में बढ़ती महंगाई और तीन कानूनों के विरोध में जिला Congress कमेटी की ओर से विकासनगर बाजार में जुलूस निकालकर राज्य सरकार का पुतला दहन किया गया। जिलाध्यक्ष संजय किशोर के नेतृत्व में तिलक भवन विकासनगर पर एकत्रित हुए हैं, जहां से विशाल जुलूस के रूप में विकासनगर की परिक्रमा करते हुए कार्यकर्ता पहाड़ी गली चौराहे पर पहुंचे हैं। यहां भाजपा सरकार के विरुद्ध नारेबाजी करते हुए Congress कार्यकर्ताओं ने भाजपा सरकार का पुतला दहन किया। Lalkuan में हाथीखाना की लाइफलाइन माने जाने वाली सड़क पूरी तरीके से जर्जर हो चुकी है। जगह-जगह गड्ढे बन गए हैं। इस सड़क मार्ग से कई कॉलोनियों के हजारों लोगों से लेकर नेताओं और अधिकारियों का आना जाना लगातार लगा रहता है। ये सड़क कई राजनीतिक पार्टियों के नेताओं के घरों तक जाती है। सड़क जर्जर रहने के कारण लोगों को आने जाने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन उसके बाद भी जनप्रतिनिधि और अधिकारी इस मामले पर ध्यान नहीं देते। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NEWZ World India के साथ। नमस्कार।